हेलो गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे हलवाई जैसे जबरदस्त कलाकंद वो भी घर पे बहुत आसान तरीका है सिर्फ एक लीटर दूस से आप आधा किलो कलाकंद बना सकते हैं वीडियो को लास तक देखते रहना बहुत आसान तरीक का बटन दिया हुआ है सस्क्राइब को सस्क्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको भी जरूर तबाल लेना ताकि आप सभी को हमारी वीडियो डेली मिलती रहे तो कलाकंद बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कढ़ाई चाहिए और इस कढ़ाई में हमें द दूड़ा सा इलाइची का पाउडर डालना है उसके बाद हमें इसको अच्छे तरीके से उबालना है दूद जो है वह एक लीटर बफैलो मिल्क जो नॉर्मल घर में आता है वही वाला दूद है फुल फैट है तो आप यह वाला दूद ले सकते हो जो भी घर में आपके दालना है बस और कुछ नहीं डालना अब इसके बाद हमें सिर्फ इसके अंदर थोड़ा सा नीम्बू का रस चाहिए होगा लेकिन नीम्बू का रस आपको तभी डालना है जब आपका दूद बिल्कुल फ्रेश है अगर आप तुरंट के तुरंट ही मार्केट से खरीद के ल लग जाएगा तब आपको नीम्बू का रस डालने के जरूत नहीं है अगर आपके पास जो दूद है वो फ्रेश है तो आप इसके अंदर नीम्बू और पानी दोनों को मिक्स करके थोड़ा थोड़ा इसके अंदर छेड़क देंगे तो दानेदार बन जाएगा तो हमारा जो दूद है वो और डी फिरेज में रखा हुआ था तो यह एंदर बन चुका है अपने आप ही तो हमें इसमें नीम्बू अगर डालने के जरूत नहीं पड़ी तो नीम्बू अगर आप तभी डाले जब आपको दानेदार पसंद है दाना बनाना चाथे है या फ्रेश तब आपको gas का flame जो है वो medium पे कर लेना है मतलब की high पे नहीं रखना है starting में 10-15 मिनट तो आपको high पे रखना है flame को उसके बाद low या फिर medium पे कर लेना है अब हमें इससे धिरे-धिरे करके पकाना है धिरे-धिरे इसको हम पकने देते हैं तब तक हम क्या करेंगे कोई भी इस इसमें फैला सके यह देखे अब इसे हम पकाएंगे करीब 4-5 मिनट और तो यह और भी जादा दाने दाने जैसा दिखाई देने लग जाएगा यह देखे जैसे जैसे इसका पानी सूकता जाएगा इसमें पानी की कमी होती जाएगी यह दाने दार होता जाएगा यह देखे अगर आपको कलकंद जो है वो बिलकुल soft पसंद है white पसंद है तो आप इस time पर gas को बंद कर सकते हैं और इसे फैल आ सकते हैं ट्रे मेरे तो यह बिलकुल बहुत जादा soft रहेगा जैसे हम चमस सिखाते हैं ना वैसा वाला कलकंद रहेगा अगर आप सोचते हो कि इससे बिल्कुल बर्फी जैसे सेट करके बर्फी जैसे पीसेज में कट करके खाएं तो आप इससे थोड़ा सा और पका ले ताकि जो हमारी बर्फी जैसे कलाकंद है वो सेट हो सके थोड़ा सा टाइट रखेंगे इसको तो बर्फी की तरह सेट होगे जो कला कंद है ये लॉंग टाइम तक सौफ्ट रहेगा इसे 10 से 15 दिन तक भी रखेंगे तब भी ये खराब नहीं होगा और टेस्ट भी काफी ज़ादा इंक्रीज हो जाएगा अब ये देखिए गैस को हमने कर दिया है बंद और ये काफी ज़ादा थिक हो चुका है थोड़ एक ट्रे में जो थाली हमने ग्रीस किया था या ट्रे जो भी है बर्फी वाली उसके अंदर हम इसको अच्छे तरीके से फैला देंगे ताकि इसे हम सेट करने के लिए रख दें अच्छा इसके उपर आप ड्राइफ रोड या चांदी का वर्क जो भी आप इसके उपर लग मैंने थोड़ा से जाधा टाइम रख दिया मैंने या पर सुबा बनाया था और शाम को कट कर रहा हूँ अभी इसको कट करेंगे बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल परफेक्ट जो कलाकंध है मारा रेडी हुआ है बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है तो आप इसे आसा यह सारे पीसे जो है वो निकल के आ जाएंगे यह देखे इस तरीके से बिल्कुल परफेक्ट है और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा जो पीसे है वो निकल भी रहे हैं बहुत जादा सॉफ्ट भी नहीं है कि चम्मस से खाना पड़े हाँ ऐसा है कि बिल्कुल बरफी चाहते हो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेना